नमस्कार दोस्तों, अगर आप हमारी मार्केट को देखोगे तो उसकी काफी ज्यादा धुलाई पिटाई की गई। बैंक निफ्टी को काफी बुरी तरीके से पीटा गया और नीचे लाया गया। इसी के साथ साथ मिड कैप, स्मॉल कैप और वहीं पे जो निफ्टी 50 था उसकी शुरुआत भी काफी नीचे के साथ हुई थी, लेकिन उसके बाद एंड होते होते कहीं ना कहीं थोड़ा स्टेबलाइज होते हुए दिखा। यहाँ पे काफी सारे लोगों का क्वेश्चन आ रहा है कि भाई ये जो MARKETCRASH है वो MARKETCRASH कह रहे हैं, बट मैं बोलूंगा ये मार्केट करेक्शन है। इससे हमें क्या सीखने को मिलता है, हमें कैसे इन्वेस्ट करना चाहिए, क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, इसी के साथ साथ इसके पीछे की क्या रीजन है और मार्केट में वापस जो एक ग्रोथ आएगी वो कब आ सकती है, इसके बारे में बात करेंगे। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, ये हुआ क्यों? ये हुआ इस वजह से क्योंकि आज फाइनली चाइना ने एक रेट कट किया 25 बेसिस पॉइंट का, जिस वजह से जो चाइनीज मार्केट है उसके अंदर काफी ज्यादा लिक्विडिटी फैलेगी धीरे धीरे करके, ये अजम्पशन लगाया जा रहा है। और इसी वजह से यहाँ पे जो चाइनीज मार्केट है इसको पॉजिटिव तरीके से देखा गया और बाकी सारी जो ग्रोइंग इकोनॉमी है उसको बुरी तरीके से पीटा गया। इवन जो एशियन स्पेसिफिक मार्केट होती है, एशियन पैसिफिक मार्केट होती है, उनको काफी बुरी तरीके से पीटा गया, जिसके अंदर जापान आपको देखने को मिलेगा, साउथ कोरिया देखने को मिलेगा, ऑस्ट्रेलिया देखने को मिलेगा, इंडिया देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको गिरावट देखने को मिल रही है। कुछ मार्केट ऊपर है, कुछ मार्केट नीचे, हमारी वाली मार्केट नीचे वाली कैटेगरी में आती है। अब इससे बेसिकली हो क्या रहा है, सबसे पहले आप ये समझो, जब भी रेट कट होता है तो उस इकोनॉमी के अंदर बूस्ट आता है। अब जो उस इकोनॉमी में बूस्ट आता है मतलब ज्यादा से ज्यादा लोग लोन लेंगे, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्टिविटी बढ़ाने की कोशिश की जाएगी। इसलिए जो रेट कट होता है, क्वांटिटेटिव ईजिंग होती है, इसको काफी पॉजिटिव तरीके से देखा जाता है। तो जब भी कोई देश ये करने की कोशिश करता है और जो उसी के साथ साथ बड़ा देश है, जैसे जो हमारा मेन देश है यूएस, वो भी सेम काम कर रहा है, तो इससे क्या होता है, इससे इनफ्लो बढ़ जाते हैं मार्केट के अंदर, जिससे इन्वेस्टर्स का सेंटिमेंट पॉजिटिव होता है उस मार्केट के साइड। और आप देखोगे जो हमारा आरबीआई था उसने रेट कट अवॉइड किया, उन्होंने बोला दिसंबर में करेंगे, तो इस वजह से हमारी जो मार्केट है वो थोड़ी सी स्टेडी थी, फिर डाउन साइड जाने लग गई। और वहीं पे जो चाइना है उसने डिसीजन लिया कि भाई हम रेट कट करेंगे, तो वहां पे अब इनफ्लो थोड़ा सा बढ़ता हुआ आपको दिख रहा है। तो जो एफआईआई है वो चाइनीज मार्केट की साइड मूव कर रहे हैं, यूएस मार्केट की साइड मूव कर रहे हैं। इसको मैं एक नॉर्मल और बेसिक एग्जांपल से समझाता हूँ। सपोज करो आप एक सपोज करो आप एक इंटेलिजेंट इन्वेस्टर हो और आपने काफी सारा पैसा डिफेंस फंड में डाला जब वो पिटा हुआ था करीब करीब 2023 के फर्स्ट हाफ के अंदर, ठीक है। आपने क्या देखा कि आपने ये दे, आपने क्या देखा कि उस समय पे कुछ ऐसे stocks होंगे या ऐसे mutual funds होंगे जिन्होंने बहुत सारा पैसा बनाया, वहीं पे आपने उठा करके डिफेंस में पैसा डाला। तो जब डिफेंस चलना शुरू हुआ तो आपने बहुत सारा पैसा बनाया। अब उसके बाद क्या होता है, जो गवर्नमेंट का सेंटिमेंट था वो डिफेंस से चेंज हुआ। अब आज की डेट के अंदर कुछ अंडर वैल्यूड स्टॉक या म्यूचुअल फंड होंगे जैसे बैंकिंग, IT, pharma, ठीक है। तो आप क्या करोगे, आप डिफेंस से पैसा उठा करके इनमें डालोगे। उसके बाद क्या होगा, जो एचडीएफसी बैंक, जो, जो डिफेंस वाला सेक्टर है वो धीरे धीरे करके गिरेगा। ये एक नॉर्मल इंटेलिजेंट रिटेल इन्वेस्टर कर सकता है, ये बहुत नॉर्मल है। अब हम टाइम करने की बात नहीं कर रहे, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करने की बात कर रहे हैं और ये चीज करना फिजिबल है। सेम चीज और सेम तरीके से ही एफआईआई भी सोचते हैं। इवन वो तो हम सबसे काफी ज्यादा इंटेलिजेंट होते हैं, because जो डेटा पॉइंट होता है उनके लिए बहुत बड़ा होता है। इसी के साथ साथ जो उनका पोर्टफोलियो होता है वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया, वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया जापान तक तो टिकता नहीं है, उन्हें पूरी पूरी ग्लोबल मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करना होता है। तो वो ये देखते हैं कि कौन सी मार्केट उस समय पर सस्ती दिख रही है। जैसे लास्ट कुछ टाइम से चाइनीज मार्केट में बहुत सारे इश्यूज आ रहे थे, क्योंकि वहां पे डेटा इश्यूज भी था, तो क्या हो रहा था, चाइना से सारा का सारा पैसा निकल करके इंडिया की साइड आ रहा था, बाकी कंट्रीज की साइड जा रहा था। तो हमारी जो मार्केट थी वो काफी ज्यादा फल फूल रही थी और चाइनीज मार्केट पूरी तरीके से मरी पड़ी हुई थी। आज की डेट में जहां पे इंटरेस्ट रेट कट किया गया चाइनीज मार्केट में, हमारी मार्केट थोड़ी सी ओवर हीटेड है, तो इस वजह से इंडियन मार्केट से पैसा निकल के चाइनीज मार्केट के अंदर जा रहा है। और ये बहुत नॉर्मल है। लोग आपको न्यूज पे चीख चीख के चिल्लाएंगे कि अरे इंडिया मार्केट से निकल गया पैसा, डाल दिया चाइना के अंदर। आप ये समझो, एक इन्वेस्टर के पर्सपेक्टिव से सोचो, जो चीज सस्ती है वो वहां पैसा डालेगा, जो चीज महंगी है वहां से पैसा निकाला जाएगा। ये बहुत नॉर्मल चीज है, ये हर एक इंसान करता है। तो फर्स्ट थिंग हो गई ये वाली। सेकंड चीज, जब आग लग रही हो तो वहां पे फ्यूल नहीं डालना चाहिए, जो कि हमारी जो मार्केट है उसके अंदर देखने को मिला। जो हमारे रेवेन्यूज आ रहे हैं कंपनीज के, वो एक्चुअली इतने अच्छे नहीं आ रहे। चाहे आप नेस्ले का देखोगे, डी मार्ट का देखोगे, इवन टीसीएस इन्फोसिस का देखोगे, किसी भी सेक्टर्स के रिटर्न्स देख लो, किसी भी सेक्टर के स्टॉक या कंपनी के रिजल्ट्स देख लो, आपको एक म्यूटेड रिजल्ट दिख रहे हैं। इवन जो ग्रोथ एजम्पशन की जा रही थी वो बिल्कुल नहीं है। अगर हम कहते हैं भाई हमें जीडीपी बढ़ रही है, तो वो चीज कन्वर्ट होनी चाहिए आपके रिजल्ट्स के अंदर भी, क्योंकि जीडीपी बढ़ रही है मतलब कंजम्पशन बढ़ रही है, वो चीज नहीं दिख रही। तो ये भी कहीं ना कहीं जो सेल ऑफ हो रहा था इंडियन मार्केट के अंदर, उसको थोड़ा सा बूस्ट करता है। तो ये कुछ मेजर रीजंस है जिस वजह से इंडियन मार्केट गिर रही है और यूएस मार्केट और चाइनीज मार्केट भाग रही है। यूएस में तो इलेक्शन है तो वो अपने आप में ही काफी पॉजिटिव सेंटिमेंट क्रिएट करता है, जैसे इंडिया में जब इलेक्शन थे तो इंडियन मार्केट को हमने देखा। सो बेसिकली आप करना क्या चाहिए as an investor, as a long term investor, as a short term investor? सबसे पहले आपको एक मिथ से निकल जाना चाहिए। जब ये मार्केट नहीं गिर रही थी, क्रैक नहीं कर रही थी, तो हम ये कहते हैं रिटेल इन्वेस्टर सब काम कर सकता है। आई थिंक उस समय मैंने काफी एफआई के ऊपर भी वीडियोस बनाई थी कि भाई एफआई अगर बेचने पे आया तो आप कितना भी पैसा डाल लो मार्केट के अंदर, उसको सस्टेन करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, बिकॉज एफआईआई एक मेजर रोल अदा करता है हर एक हर एक मार्केट के अंदर। बिकॉज इंडिया के अंदर भी 25 से 30% तक जो इंडियन मार्केट सस्टेन करती है वो एफआईआई के पैसा से ही सस्टेन करती है। तो सबसे पहली चीज ये मिथ हमारे अंदर से आई होप अभी तक निकल चुकी होगी, ये जो सेलिंग आई है, हैवी सेलिंग आई है, ये देखने के बाद। अब बात करते हैं ऐसे इन्वेस्टर्स की जो एक्चुअली अभी कुछ कैश के साथ बैठे हुए हैं, जिन्होंने अपॉर्चुनिटी फंड्स बनाया होगा, वो स्लोली स्टेडीली मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करें तो अच्छा रहेगा। स्लोली स्टेडीली कौन सी मार्केट में, कौन से सेक्टर में जहां पे आपको गिरावट दिखी है। देखो अभी तक ना कुछ सेक्टर्स थे जो ताबड़तोड़ तरीके से भाग रहे थे, जैसे डिफेंस हो गया, पीएसयू हो गया, इनमें गिरावट हुई है, क्या यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए? मेरे हिसाब से कुछ stocks जो हैं अब इनके आज से, मतलब जो गिरावट अब रिसेंटली दिखी है उसके बाद से कह रहा हूँ, अभी तक मैं नेगेटिव था, अभी तक मैं नेगेटिव था डिफेंस की साइड, बट हाँ अब कहीं ना कहीं धीरे धीरे करके टाइम करेक्शन और बाजार के अंदर जो फॉल आउट हुआ है उनके प्राइस के अंदर, उसके बाद वो अट्रैक्टिव दिख रहे हैं। सो वहां पे आपका वॉच लिस्ट हो सकता है। मैं कुछ stocks की वीडियोस बनाऊंगा, स्पेसिफिक stocks में इंडेक्स के ऊपर आज भी बुलिश नहीं हूं, मैं आपको क्लियरली बता दूं। पीएसयू से तो दूर ही रहना है। इसी के साथ साथ बैंकिंग, आईटी, कंज्यूमर, फार्मा, ये तो ऐसे ये तो ऐसे सेगमेंट है कि इंडिया चलेगा तो ये चलेगा, तो यहाँ पे डरने वाली कोई बात नहीं है। थोड़ी बहुत गिरावट थोड़ी बहुत गिरावट अगर मार्केट में होगी तो यहाँ भी होगी, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये अंडर वैल्यूड है तो यहाँ पे डाउन साइड रिस्क बहुत कम है। सो रिस्क एडजस्टेड रिटर्न के लिए अच्छे सेगमेंट है ये यहाँ पे। इसी के साथ साथ अगर मैं stocks की बात करूं, जैसे एंजल वन हो गया, धीरे धीरे करके अच्छे लेवल पे आ रहा है, कैम्स हो गया अच्छे लेवल पे आ रहा है, इसी के साथ साथ H D F C A M C हो गया, H D F C life हो गया, ये एक अच्छे लेवल्स पे धीरे धीरे तरीके से आते जा रहे हैं। स्मॉल कैप की बात करोगे, अमृतांजन हो गया अच्छे सेगमेंट पे आया, home first finance, Aadhaar housing finance recently काफी पिटाई हुई है तो अच्छे बाइंग लेवल पे वापस ये आ रहे हैं। एम्फेसिस अभी तो ये चल रहा है, यहाँ पर भी गिरावट होगी, इस पे देख सकते हैं। टाटा एलेक्सी, एस बी आई कार्ड्स, ये ऐसे, ऐसे stocks हैं, अच्छे stocks हैं जो एक टाइम पे एक्सपेंसिव हो गए थे, अब वापस से अच्छे बाइंग लेवल पे आ रहे हैं, इनके अंदर भी देखना चाहिए, यहाँ पे भी अपॉर्चुनिटी बन रही है। अब कौन से लोग होंगे जो परेशान होंगे? देखो जो ये वाली मार्केट है इसके अंदर एटलीस्ट दो तीन महीने तक पर्सनली मुझे लगता है थोड़ा सा टर्बुलेंस रहेगा। इवन स्पेसिफिकली अक्टूबर में, मैं काफी टाइम से बोलता हुआ भी आ रहा हूँ, अक्टूबर काफी ज्यादा स्टेबल नहीं दिखेगा। इवन नवंबर भी अब देखते हुए लग रहा है कि नहीं होगा, बिकॉज यूएस इलेक्शन है और जिस हिसाब से इंटरेस्ट रेट कट होने शुरू हो चुके हैं चाइना में, जब तक हमारे यहाँ इंटरेस्ट रेट कट नहीं होगा तब तक थोड़ा सा माहौल गर्म ही रहने वाला है। सबसे पहले आ रहा है फेस्टिवल्स, तो ज्यादातर लोग जो हमारे रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं वो कहते हैं इस बार SIP स्किप करता हूँ, इस बार आकर के मैं थोड़ा पैसा you know घर वालों के साथ इन्वेस्ट करता हूँ क्योंकि बहुत पैसा कमाए, और ये नॉर्मल ये कोई भी करेगा, it's not a big deal. लेकिन इससे SIP में थोड़ा सी गिरावट आपको देखने को मिल सकती है, इस वजह से भी एक मेजर ड्रॉबैक आपको देखने को मिलेगा। सेकंड मेजर इशू, चाइना अब ज्यादा अट्रैक्टिव बन रहा है तो इंडिया से जो पैसा निकल रहा है वो चाइनीज मार्केट की साइड जाएगा। इवन इंडिया के अंदर भी आप काफी सारे फंड्स को देखोगे जो चाइना और यूएस की मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं, तो इंडिया, इंडियन पैसा भी कहीं ना कहीं एक नॉर्मल रिटेल इन्वेस्टर का पैसा भी इन मार्केट की साइड जाता हुआ आपको दिख सकता है, जिससे एक छोटा सा नेगेटिव सेंटिमेंट क्रिएट होगा। लेकिन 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 अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू अगले तीन महीने छह महीने का नहीं है तो धीरे धीरे करके एग्रीगेट करते रहो, धीरे धीरे करके एक्यूमुलेट करते रहो अपने पोर्टफोलियो में। अच्छे एनएवी के साइड आपको stocks और म्यूचुअल फंड देखने को मिल रहे हैं। बट अगर आपका पॉइंट ऑफ व्यू है नेक्स्ट दो महीने तीन महीने के अंदर आपका एक टारगेट था कि भाई मेरे को पैसा चाहिए ही चाहिए, तो ये सही टाइम होगा पैसा निकालने का। वापस कोशिश मत करो कि ऑल टाइम हाई के आसपास जाए तभी निकालूं, क्योंकि आपको दो महीने बाद चाहिए ही पैसा, है ना, आपको जरूरत है उस पैसे की। याद रखना कीवर्ड जरूरत है, आप उसको स्किप नहीं कर सकते, आप उसको आगे पोस्टपोन नहीं कर सकते, सिर्फ तब निकालना। अदरवाइज अगर आप उसको पोस्टपोन कर सकते हो, स्किप कर सकते हो, बिल्कुल पैसा मत निकालो, मार्केट चलेगी, इंटरेस्ट रेट इंडिया में भी कम होंगे तो यहाँ पर भी सेंटिमेंट पॉजिटिव होगा। तो आपको ये सारी चीजें समझनी पड़ेंगी और इसी के साथ साथ आपको और ये, और इसी तरीके की स्ट्रेटेजी आपको बनानी पड़ेगी कि जहां पर इंटरेस्ट रेट कट होने से इंपैक्ट आएगा आप वहां पर इन्वेस्ट करो, आप वहां पे मेजर पैसा कमा पाओगे। अंडर वैल्यूड जगह, अंडर वैल्यूड और रीजनेबल वैल्यूएशन वाली चीजों में इन्वेस्ट करोगे तो आपके पैसे बनने के चांसेस ज्यादा होंगे, इवन अच्छे पैसे बनने के चांसेस ज्यादा होंगे। ऐसी इंडस्ट्री में ग्रो करोगे, ऐसी ऐसी इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करोगे जहाँ पे ग्रोथ रेट ज्यादा है, तो भी आपके पैसे ज्यादा बनने के चांसेस अच्छे होने वाले हैं। देखो कोई भी ओवर हीटेड स्टॉक है, कोई भी ओवर हीटेड mutual funds है, तो वहां पे तो देखो, देखो यार अगर आप फंस गए सो, पहला करेक्शन होता है टाइम करेक्शन कि भाई हो सकता है आने वाले कुछ टाइम तक पैसा ना बने अनटिल अनलेस जो पीई है वो रीजनेबल ना आए। या फिर दूसरा हो सकता है कि भाई मार्केट ही गिर जाए उस समय पे तो क्या होगा पीई रीजनेबल आ जाएगा। तो आप ओवर वैल्यूड चीजों से हटो, रीजनेबल वाली चीजों की साइड जाओ। अगला एक दो महीना स्ट्रगलफुल होने वाला है, तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स का जो टेस्ट है वो अब बाजार शुरू करेगा। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर धीरे धीरे इन्वेस्ट करते रहो, कोई जल्दीबाजी नहीं है, बिल्कुल परेशान मत होना। इंडिया ग्रो करेगा, मार्केट हमारी वापस ऊपर जाएगी, बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, पैसा बन जाएगा, आराम से आराम से इन्वेस्ट करो, धीरे धीरे इन्वेस्ट करो, कोई जल्दी वाली बात नहीं है भाई। सो वीडियो पसंद आई है, कुछ नया सीखने को मिला है, थोड़ा डर कम हुआ है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.